सबसे लंबी समय से प्रसारित हो रहा सोनी चैनल का क्विज बेस्ड रियालिटी शोओ कौन बनेगा करोड़ पती सिर्फ गेम नहीं बलकि इस वज़र से भी चर्चा में रहता है क्योंकि इससे सदी के महानायक अमिताब बच्चन होस्ट करते हैं कौन बनेगा करोड़ पती 14 के बीते एपिसोट में भुपाल के रहने वाले दीपेश चैन होट सीट पर बैठे वो फास्टेस्ट फिंगर फिर्स्ट का सबसे पहले जवाब देने वाले कंटेस्टेंट बने वो होट सीट पर बैठ कर भावुख हो गए थे कंटेस्टेंट ने खुद को बिग बी के सामने बताया जुगनू कंटेस्टेंट ने पहले अपने इंट्रो में कहा मेरा परम सौभाग यह है कि मैं मेरी 20 साल की मेहनत तपस्या और कोशिश थी वो आज सफल हुई शो को लेकर मेरे अंदर दीवान की इस कदर थी मैं अपने मोबाइल में के बी सी का सिगनिचर ट्यून लगा कर घूमता था लोग हसते थे और मजाक उड़ाते थे लेकिन मुझे पता था कि एक दिन में होट सीट पर जरूर बैठूंगा और ऐसा हुआ इसके बाद वो बिग बी की तारीफ करते हैं वो कहते हैं मैं अतना जरूर कहना चाहूंगा कि आप सहस्त्र रश्मी सक्षम सूरे समान तेज प्रतापी हैं मैं आपके सामने इतना सजजुगनू हूँ बिग बी ने दिया ऐसा रियाक्शन बिग बी उनकी बाते सुनकर हैरान हो जाते हैं और बोलते हैं ये आपकी बहुत बड़ी गलती है कंटेस्टेंट आगे बोलते हैं पता नहीं पिछले जन्म के कौन से पुन्य थे जो आज मैं आपके सामने बैठा हूँ कंटेस्टेंट के इस बात पर फिर बिग बी रियाक्ट करते हुए कहते हैं ये आपने बहुत ज्यादा ही बोल दिया इसके बाद वो गेम को शुरू करते हैं